नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है उत्कर्ष मिश्रा और आज हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं और इस टॉपिक का नाम है the limits of civil disobedience. यानी the limits of civil disobedience के अंदर हम ये पढ़ने की कोशिश करेंगे कि जब civil disobedience movement शुरू हुआ था, होता है तो जो ऐसे कौन से लोग थे जो इस civil disobedience movement के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते थे या उनका पार्टिसिपेशन बहुत ही ज़्यादा लो था, और उसी को हम इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहला जो पॉइंट बताया गया वो बताया जाता है अनटचेबल्स का। दरअसल होता क्या कि नाइनटीन थर्टीज़ के वक्त में जो दलित और जो ऑप्रेस्ड लोग थे, यानी जो लोग बहुत ही ज़्यादा दलित थे या फिर जो लोग अपने आ, वो बहुत ही ज़्यादा डिस्क्रिमिनेटेड थे, उनके साथ बहुत ही बुरी तरीके से व्यवहार किया जाता था, वो लोग अनटचेबल्स कहे जाने लगे। दरअसल होता क्या था कि जो लोअर कास्ट के लोग हुआ करते थे या होते हैं जो लोग, उनके साथ बहुत ही बुरी तरीके से डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है इस सेंस में कि अगर वो किसी मंदिर के अंदर जाते हैं या फिर किसी भी पब्लिक प्लेसेस के अंदर वो जाते हैं और वहाँ की चीज़ों का यूज़ करते हैं, तो उन जो हाई कास्ट के लोग होते थे उनको लगता था कि इससे क्या हुआ कि इन लोगों ने इन चीज़ों को टच कर दिया है, इसकी वजह से ये सारी की सारी चीज़ें पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं, ख़राब हो चुकी हैं, कह सकते हो कि वो गंदी हो चुकी हैं। तो इस वजह से वो जो लोग हैं इससे वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होते थे। जाहिर सी बात है, आप ही हो, अगर आप किसी चीज़ को टच कर देते हो और दूसरा पर्सन उससे आपके साथ इस तरीके से बिहेव करता है कि ये क्या कर दिया तुमने, ये तो बहुत ही ज़्यादा गंदा हो गया, उसे साबुन वगैरह से धोने वगैरह लग जाते हैं, उसे यूज़ ही नहीं करता इन फ्यूचर कभी भी, तो आपको कितना ज़्यादा हर्ट होगा, आपको बहुत ही ज़्यादा बुरा लगेगा। तो सेम यही केस उस वक्त इन अन, इन लोगों के साथ हुआ करता था, दलित्स के साथ, जिन्हें अनटचेबल्स कहा जाने लगा। तो होता क्या था, for the for the long the Congress had ignored the Dalits for fear of offending the conservative high caste Hindus. तो जो कंजर्वेटिव हाई कास्ट हिंदूज थे, यानी बेसिकली जो हाई कास्ट हिंदूज थे, वो लोग क्या करते थे, इन दलित्स के साथ डिस्क्रिमिनेशन किया करते थे। दलित्स भी हिंदू हैं, ये लोग भी हिंदू हैं, लेकिन तो भी ये अपने ही कम्युनिटी के साथ डिस्क्रिमिनेशन किया करते थे दलित लोगों के साथ। उनको जैसे कि मैंने आपको बताया, मंदिर में नहीं जाने दिया जाता, पहले तो लोग कुएं से पानी भरते थे, वहाँ पर उनको नहीं जाने दिया जाता था। जो भी पब्लिक प्लेसेस है वहाँ पर उनको नहीं जाने दिया जाता था। उनके साथ बहुत ही बुरी तरीके से बर्ताव किया जाता था। इवन क्या होता था कि अगर वो हाई कास्ट के घरों में घुस रहे हैं तो वो क्या होता था, उनको चप्पल उनकी जो होता था वो घर के बाहर ही उनको निकालना पड़ता था, घर के अंदर वो चप्पल पहन के एंट्री नहीं कर सकते थे। इस तरीके से बहुत ही डिस्क्रिमिनेशन हुआ करता था। सो होता क्या था, गा, महात्मा गांधी कहते हैं, declare the Swaraj would not come for the hundred years if untouchability was not eliminated.
तो गांधी जी यहाँ कहते थे कि स्वराज तब तक नहीं लाया जा सकता है जब तक इस अनटचेबिलिटी जो ये सिन है कह सकते हो इसको ख़त्म नहीं किया जाएगा। जब तक आप जिन लोगों के साथ आप इस तरीके का बिहेव कर रहे हो, जब तक आप ये बिहेवियर उनके साथ करना बंद नहीं करोगे तब तक देश है उसके अंदर कभी भी आ, स्वराज नहीं आ पाएगा, मतलब कभी भी फ्रीडम आपको नहीं मिल सकती। गांधी जी आगे क्या कहते हैं? गांधी जी ने कहते हैं अनटचेबल्स हरिजन। गांधी जी इन अनटचेबल्स को हरिजन कहते हैं और कहते हैं कि जो ये लोग हैं ये चिल्ड्रन ऑफ गॉड हैं, यानी भगवान के लोग बच्चे हैं। इवन उन्होंने क्या किया, organise satyagraha to secure them entry into temple से। गांधी जी ने इन लोगों के लिए, अनटचेबल्स के लिए आंदोलन किया, मूवमेंट सत्याग्रह किया, ये ताकि उन लोगों के टेंपल में एंट्री हो जाए, उनको भी पब्लिक के जैसे कि वेल हो गया, टैंक्स हो गया, रोड्स या फिर स्कूलों के अंदर उनकी एंट्री हो। आप सोचो कि स्कूलों तक डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था कि मतलब अगर फॉर एग्जांपल अगर आप एक लो अनटचेबल हो तो अगर आप स्कूल जाते थे तो आपको सबसे पीछे बिठाया जाता था या सबसे सेपरेट करके बिठाया जाता था जो हाई कास्ट के लोग थे उनसे। तो इस तरीके का समझ सकते हो कि एक बच्चे के मेंटल के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, वो कैसे अपना ग्रोथ कर पाएगा। इस तरीके की चीज़ें हुआ करती थी, हालांकि अब तो नहीं होती इस तरीके की चीज़ें, अगर होती भी है तो आप इसकी शिकायत कर सकते हो गवर्नमेंट से या फिर अपने मम्मी पापा से। अब अगला पॉइंट में क्या बताया जाता है कि he himself clean toilets to dignify the work of the bhangi. It means कि स्वीपर्स। तो भंगी या फिर स्वीपर्स वो होते हैं जैसे जो टॉयलेट वगैरह जो साफ वगैरह करते हैं उनको स्वीपर में कहना ज़्यादा सही लग रहा है, क्योंकि हिंदी का वर्ड थोड़ा वियर्ड सा है, तो मैं स्वीपर कहूँगा इन लोगों को। जो स्वीपर हो, होते थे, जो टॉयलेट्स वगैरह साफ किया करते थे, तो गांधी जी ने खुद उन्होंने टॉयलेट्स वगैरह साफ किए। बेसिकली क्या होता था कि जो ये अनटचेबल्स थे ये बहुत ही छोटे मोटे काम किया करते थे, इस तरीके के काम किया करते थे। तो कहीं ना कहीं जो लोग हैं उनके मेंटल मेंटलिटी इस तरीके से बैठ गई कि ये बहुत ही छोटे मोटे काम करते हैं, इस तरीके के काम करते हैं, तो इनको इस आ, फिर डिस्क्रिमिनेशन वगैरह करने लगे, इनको मंदिरों में नहीं घुसना चाहिए, इनको हमारे बर्तन नहीं छूना चाहिए क्योंकि इस तरीके के काम करते हो जिससे हमारे बर्तन वगैरह गंदे हो जाते हैं। तो इस वजह से कहीं ना कहीं हाई कास्ट के मेंटल इस तरीके से चीज़ें घुस चुकी थी। और गांधी जी ने उन्होंने क्या क्या टॉयलेट्स वगैरह साफ किया, रीज़न क्या था साफ करने का, इस वजह से कि कोई भी काम बड़ा और छोटा नहीं होता, कोई भी इस काम को कर सकता है। और गांधी जी ने एक परस्यूड, उन्होंने कहा कि जो अपर कास्ट के जो लोग हैं उनको अपना जो हर्ट है वो थोड़ा बदलना पड़ेगा, यानी जो अनटचेबल्स के लिए उनके उनको प्रेम लाना पड़ेगा, उनके साथ इस तरीके का जो डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हो इसे ख़त्म करना पड़ेगा। ऐसा वो किसको कहते थे? अपर कास्ट को कहते थे। अब आता है but Many Dalit leaders were keen on a different political situation problems of the community. अब कई जो पॉलिटिकल लीडर्स थे, जो इनकी दलित लीडर्स थे, उनका ये कहना था कि भाई तो इससे तो हमारा काम नहीं होने वाला, हम इसके लिए कुछ और पॉलिटिकल सॉल्यूशन चाहते हैं, मतलब एक परमानेंट हमें सॉल्यूशन चाहते हैं। आज आप बोल रहे हो, कल को करे ना करे, आपकी बात कोई माने ना माने, हमें नहीं पता, हमें एक परमानेंट पॉलिटिकल सॉल्यूशन दो। इसके लिए वो लोग क्या करते हैं, they begin organising themselves demanding reserved seats. यानी वो क्या कर रहे हैं, डिमांड कर रहे हैं रिजर्व सीट की, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की, and a separate electoral that would choose Dalit members for the legislative council. यानी वो अपने लिए एक अलग इलेक्शंस की मांग कर रहे हैं, अपने लिए एक अलग दलित मेंबर जो इलेक्शन में रिप्रेजेंटेटिव खड़ा होगा उसकी एक अलग मांग कर रहे हैं। तो वो लोग क्या चाह रहे हैं कि आप हमें सेपरेशन दो, हमें क्या करो कि जैसे अगर स्कूल्स हैं तो स्कूल्स के अंदर कुछ सीटें रिजर्व कर लो ताकि आ, वो बच्चे अपना स्कूल में आ सके, उनकी सी, अगर सीटें उनके लिए रिजर्व होगी तो उनका एडमिशन करवाना इजी हो जाएगा। क्योंकि अगर रिजर्वेशन ही नहीं रहेगा तो हो सकता है स्कूल वाले सीट होने के बावजूद भी वो मना कर दें कि नहीं भाई आ, हमारे स्कूल में तो आ, फुल हो हो चुकी है सीटें वगैरह, अब नहीं आ सकता। लेकिन अगर रिजर्व कर दोगे तो आ, स्कूल को जितना अगर मान लेते हैं सौ सीटें रिजर्व की है तो सौ सीटों के अंदर उन्हें उन्हीं बच्चों को रखना पड़ेगा ही पड़ेगा, उन सौ सीटों पे किसी और बंदे को वो नहीं बिठा सकते। तो इस तरीके से वो डिमांड कर रहे थे अलग-अलग रिजर्वेशन की। इवन यहाँ पर एक इनका डिमांड था कि जैसे मान लेते हैं आपका कोई एक इलाका है, उस इलाके के अंदर एक दलित लीडर का उनका वो चाहिए था कि एक दलित लीडर हो और उस दलित लीडर को केवल कोई हमेशा दलित ही लीडर चुन चूज कर सके, यानी इस इलाके के अंदर एक दलित लीडर खड़ा हो और उस दलित लीडर को चूज करने के लिए केवल उस इलाके में रहने वाले जितने भी अनटचेबल्स हैं केवल वही वोट दें और बाकी जो लोग अनटचेबल्स नहीं हैं वो उस पर्सन को वोट नहीं दें। उनके लिए एक अलग बंदा हो, उनके लिए एक अलग तरीके का एक अल, उनके लिए एक अलग रिप्रेजेंटेटिव है, दोनों काम करेंगे, यानी एक ही इलाके के अंदर दो रिप्रेजेंटेटिव, एक रिप्रेजेंटेटिव जो अनटचेबल्स के लिए काम करेगा, केवल उसको ही अनटचेबल्स ही इलेक्ट कर पाएंगे, और एक जनरल वाला बंदा जिसको अनटचेबल्स भी वोट दे सकते हैं और जनरल वाला तो देगा ही देगा, ठीक है, लेकिन इसके लिए तो केवल अनटचेबल ही खड़ा होगा, इस सीट पे और कोई खड़ा नहीं हो सकता। तो इस तरीके की वो डिमांड कर रहे थे। उनका मानना था कि अगर मान लेते हैं अनटचेबल आ जाएगा इलेक्शंस के अंदर तो ये क्या करेगा, जीतेगा, और ये जीतने के बाद उनके लिए काम करेगा। अब हो सकता है कि जो जनरल वाला बंदा है, अगर एक ही बंदा रहे तो प्रॉब्लम हो सकती है कि जनरल वाला उनके लिए काम करे या फिर ना करे। तो इस वजह से कहीं ना कहीं वो सिक्योरिटी चाहते थे कि हमारा भी एक बंदा होना ज़रूर चाहिए जिससे फुल सिक्योरिटी उनको मिल जाएगी। अब ये मानते थे political empowerment they believe would resolve the problems of their social disability. जो उनकी सोशल डिसेबिलिटी है, जो इस तरीके की इनकी प्रॉब्लम्स है, उनका मानना था कि यही जो चीज़ है पॉलिटिकल एम्पावरमेंट से ही ये सारी चीज़ें सॉल्व की जा सकती है, जैसे कि ये रिजर्वेशन वगैरह इस तरीके की चीज़ें। सो हुआ क्या, Dalit participation in the civil disobedience movement was therefore limited. इसी वजह से जो दलित के पार्टिसिपेंट्स थे उन लोगों ने civil disobedience के अंदर उतना पार्टिसिपेट नहीं किया। ये ज़्यादातर महाराष्ट्र, नागपुर रीजन के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे इनका पार्टिसिपेशन, ठीक है, महाराष्ट्र या फिर नागपुर रीजन के अंदर। और जगहों पे ये लोग उतना ज़्यादा पार्टिसिपेट civil disobedience के अंदर नहीं कर रहे थे। अब एक दलित जो कि बहुत ही फेमस लीडर है और बहुत ही अच्छे लीडर है थे, जिनका नाम है doctor Bhimrao Ambedkar, who organized the Dalits into the depressed class association in 1930। तो ये याद कर लेना उन्होंने कौन सी एसोसिएशन कब बनाई थी। Clash with the Mahatma Gandhi at the second round table conference by demanding separate electorates for the uh, Dalits. तो अंबेडकर जी क्या कह रहे थे, गांधी जी से इनकी थोड़ी हो गई खटपट। खटपट इन द सेंस कि अंबेडकर जी हैं वो ये कह रहे थे कि दलित्स के लिए हम अलग इलेक्शंस करवाए जाएँ। महात्मा गांधी इस चीज को मना कर रहे थे कि ऐसा करना सही नहीं है। इनका एक अपना रीजन था देने का, और अंबेडकर जी भी अपनी जगह सही थे, महात्मा गांधी भी अपनी जगह सही थे, दोनों के अपने अपने रीजंस थे। अब आप लोग खुद ही डिसाइड कर लेना कि क्या, कौन सही था कौन गलत था, अच्छे जानकारी लेकर तक। When the British government considered Ambedkar's demand, Gandhi, Gandhi ji began to fast unto death. अब हुआ क्या कि आ, आ, जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने अंबेडकर की बात मान ली कि ठीक है, जैसा आप, आप आ, अगर आप कह रहे हो अलग इलेक्शंस के लिए तो हमें कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं, क्योंकि तब तो ब्रिटिशर्स ही थे, तो हमें कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं है, हम आप अलग अगर इलेक्शंस करवाना चाहते हो अपने दलित लोगों के लिए तो हम उस चीज़ के लिए मान जाते हैं। तो गांधी जी इसके लिए क्या आ, आ, हुआ कि वो लोग डेथ पे एंड फास्ट पे बैठ गए, यानी जब तक वो मर नहीं जाते तब तक वो फास्ट पर रहेंगे, या तो इस जो डिमांड है इसको ख़त्म करो वरना वो फास्ट पे रहेंगे और चले भी जाएँगे अगर आप इसे वापस नहीं करते। अब गांधी जी ने क्या तर्क दिया, गांधी जी मानते थे कि separate election for Dalit would slow down the process of their integration in the society. अगर उनके लिए आप एक अलग से इलेक्शंस करवाओगे तो होगा क्या कि देश के अंदर जो यूनिटी क्रिएट होनी चाहिए, जो एकता जो होनी चाहिए, वो यूनिटी नहीं हो पाएगी। और देश जो अलग अलग डाइवर्जन में बढ़ता है, इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है, वो यूनिटी उसको यूनिटी में कन्वर्ट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। सो फाइनली क्या हुआ? Ambedkar ultimately accepted Gandhi ji position and the result. Finally Ambedkar ने गांधी जी के पोजीशन को माना कि ठीक है, जो आप कह रहे हो हम इस चीज़ को मानते हैं। और उन्होंने एक पूना पैक्ट समझौता हुआ, द Poona pact of September 1932। तो एग्जाम में पूछा जाए कि पूना पैक्ट क्या था, उस वक्त गांधी जी जेल में थे जब ये समझौता हुआ था पूना पैक्ट। तो एग्जाम में पूछा जाए पूना पैक्ट समझौता क्या था, तो अंबेडकर जी और गांधी जी के बीच में ये समझौता करवाया गया था 1932 के अंदर, ठीक है, जहाँ पे सेपरेट इलेक्शंस और भी चीज़ें हैं, अगर आप इनको अच्छे से पूना पैक्ट पढ़ना चाहते हो तो आप पढ़ सकते हो विकीपीडिया वगैरह पे, लेकिन एग्जाम में पूना पैक्ट से रिलेटेड नहीं पूछा जाएगा। बस ये पूछा जा सकता था, पूछा जा सकता है कि पूना पैक्ट क्या था, तो आप बता देना कि ये सेपरेट इलेक्शन वाला बता सकना, और ये 1932 में क्या था, ये इतना ही आप बता सकते हो। इससे आगे भी बहुत सारी चीज़ें लेकिन आपकी बुक में मेंशन नहीं है तो उसे आप पढ़ सकते हो आप, लेकिन एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा इससे रिलेटेड। अब it gave the depressed class later to known as a schedule caste reserved seat. अब पूना पैक्ट में समझौते में क्या हुआ कि रिजर्व, ये पूछा जैसा कि मैंने बताया कि ये आ सकता है जितना बुक में दिया है, reserve seat in the provincial and the central legislative council, but they were to be voted again, they were to voted in by the general electorate. यानी हुआ क्या कि आपके लिए हम सीटें रिजर्व कर देंगे, पहले दो दो कैंडिडेट थे, अब हटाओ, एक ही उस जगह पे जो कैंडिडेट होगा वो दलित ही खड़ा हो सकता है और कोई खड़ा ही नहीं होगा। पहले क्या था, दलित भी हो रहा था, जनरल भी हो रहा था। तो अगर तुम्हें यही प्रॉब्लम है कि जो जनरल वाला बंदा है वो काम करे या ना करे, तो ऐसा करो कि हम कुछ सीटें दलित के लिए स्पेशली रिजर्व कर देते हैं कि उस जगह से केवल दलित ही बंदा खड़ा होगा। अब तो विश्वास हो जाएगा ना कि वो जो बंदा है जो दलित खड़ा होगा वो सभी के लिए काम करेगा और दलित के लिए काम भी करेगा, उनके लिए भी काम करेगा। और दूसरी चीज़ उन्होंने क्या किया, तो जो बंदा खड़ा होगा दलित के सीटें अगर रिजर्व होगी तो उसको सभी लोग वोट्स दे सकेंगे। ये नहीं कि उस बंदे के लिए भी आप ये कहो कि उस बंदे को भी चुनने के लिए दलित होगा, नहीं, दलित खड़ा हो सकता है और उसको चुनने के लिए उस लोकेलिटी में रहने वाले जितने भी दलित्स हैं या फिर जो जनरल लोग हैं वो सारे लोग उसको चूज़ कर सकते हैं अगर उन्हें पसंद आता है या कोई दूसरा पसंद आता है तो उस पर शिफ्ट हो सकते हैं। लेकिन अगर दूसरा भी कैंडिडेट, जितने भी कैंडिडेट उस जगह से खड़े होंगे वो सारे दलित ही होंगे।
ये हुआ। The Dalit movement however continue to be apprehensive on the Congress led national movement. तो हालांकि क्या हुआ कि दलित जो मूवमेंट था वो भी धीरे धीरे बढ़ ही रहा था, क्योंकि कांग्रेस जैसे जैसे अपने मूवमेंट को आगे बढ़ा रहा था देश की आज़ादी के लिए, कहीं ना कहीं जो ये लोग थे अनटचेबल थे, इनको अभी भी उस हिसाब से सिचुएशन ऐसी थी, उनको इतना ज़्यादा इन पे ट्रस्ट, कांग्रेस पे ट्रस्ट नहीं हो रहा था कि ये लोग पता नहीं आगे चल के हमारे लिए काम करेंगे या नहीं करेंगे। इसके, इसके अलावा इन्होंने अपने मूवमेंट को आगे रखे, क्योंकि इनके जो राइट्स हैं वो और ज़्यादा बढ़े, इसके लिए अपनी मूवमेंट वगैरह ये लोग चलाते रहे। होता क्या है, अब ये तो पहला बात आई किसकी, अनटचेबल्स की। दूसरी जो बात आती है वो आती है मुस्लिम्स की। क्या बताया जाता है, some of the Muslim political organisation, कुछ मुस्लिम की जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं in India were also lukewarm in their response to the civil disobedience movement. यानी देश के अंदर उस वक्त जितने भी मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस यानी मुस्लिम पार्टीज जितनी भी थी, वो लोग civil disobedience movement के अंदर खुलकर उतना सपोर्ट नहीं कर रही थी। रीज़न क्या था, देखो फर्स्ट, फर्स्ट टाइम क्या हुआ था कि, अ, जब हमारा वो शुरू हुआ था, क्या कहते हैं, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू हुआ, तो, तो याद होगा आपको मैंने बताया था कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के अंदर एक चीज़ और जुड़ी थी, वो जुड़ी थी खिलाफत मूवमेंट, यानी नॉन कॉपरेशन और खिलाफत मूवमेंट दोनों को एक साथ लेकर चलाया जा रहा था। अब civil disobedience के अंदर ऐसा कुछ नहीं था, तो जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट खत्म हुआ तो कहीं ना कहीं जो, जो भी मुस्लिम्स थे वो कट ऑफ हो गए। From the mid-1920s, the Congress came to be more visible associated with openly Hindu religious nationalist group like the Hindu Mahasabha. As the relation between Hindus and Muslims worsened, each community organized religious procession and militant fervor, provoking Hindu-Muslim communal classes and clashes and riots in various cities. Every riot deepened the distance between the two communities. अब इसमें भी वही बताया जा रहा है कि इंडिया और, अ, या हिंदू, इंडिया के अंदर, अ, हिंदू और जो मुस्लिम्स थे, अब जो कांग्रेस थी वो ज़्यादा जो सपोर्ट करने लग रही थी वो हिंदूज के साथ खुलकर ज़्यादा सपोर्ट कर रही थी। जो हिंदू, हिंदू रिलीजियस नेशनलिस्ट थे, ग्रुप्स थे, जो हिंदूज के प-, पार्टीज थे, उन पे कहीं ना कहीं ज़्यादा फेवर कर रही थी। तो जो मुस्लिम्स के जो पार्टीज थे वो उनका जाहिर सी बात है कि जब आप हिंदूज पे ज़्यादा फेवर कर रहे हो तो हम आपके साथ क्यों जुड़े। इसके लिए क्या हो गया कि इनके जो रिलेशंस है वो धीरे धीरे ख़राब होने लगे। अब कांग्रेस है वो बैलेंस कर पाना उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होने लगा। हिंदू अपनी बात कर रहे हैं, मुस्लिम अपनी बात कर रहे हैं और ये इन दोनों कम्युनिटी अपनी जब ये बात लोग कर रहे हैं तो ये लोग इसके लिए भाषण दे रहे हैं, इसके लिए प्रोटेस्ट वगैरह कर रहे हैं, बहुत तरीके की चीज़ें हो रही हैं। अब इसकी वजह से दंगे होने लगे, जैसे एक उधर से रैली निकल रही है, एक उधर से उसी उसी लोकेलिटी के अंदर कोई हिंदू रैली निकाल रहा है, उसी लोकेलिटी के अंदर मुस्लिम रैली निकाल रहा है, तो कभी उन दोनों का अगर कभी इनकाउंटर होता है आमने सामने तो आप ये समझ सकते हो कि कितनी मुश्किल सिचुएशन होगी। हो सकता है बहुत सारी जगहों पे ऐसे दंगे भी हुए हिंदू और मुस्लिम के, और जब भी दंगे होते तो सिचुएशन अच्छी नहीं होती, इनके बीच का जो रिलेशन है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब होने लगता हिंदूज़ और मुस्लिम का। तो इस तरीके से धीरे धीरे आप समझ सकते हो कि हिंदू और मुस्लिम का रिलेशन धीरे धीरे ख़राब होने लगा था। The Congress and the Muslim League made efforts to uh, renegotiate an alliance, and in 1927 it appeared that such unity could be forged. The important differences were over the question of representation in the future assemblies that were to be elected. तो अब होता क्या है कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग बेसिकली जो आ, मुस्लिम आ, की बात करती थी, वो उनकी आइडियोलॉजी पे वर्क करती थी, उनके लिए काम किया करती थी। तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने अब री नेगोशिएट करने की कोशिश की कि हम लोग एक अलायंस बनाते हैं, मिलकर काम करते हैं और देश को आज़ादी दिलवाते हैं और इन ब्रिटिशर्स को जवाब देते हैं, जब तक हम लोग दोनों साथ नहीं आएंगे तब तक ब्रिटिशर्स को हरा पाना मुश्किल होगा और, और हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटी के बीच में दंगे और ज़्यादा बढ़ते जाएंगे। अगर हम दोनों कम्युनिटी एक साथ हो जाते हैं, हम दोनों पॉलिटिकल पार्टीज अगर एक साथ हो जाते हैं तो एक अच्छा मैसेज भी जाएगा और होगा क्या कि लोग जो हैं वो धीरे धीरे उनके बीच की जो गैप है वो धीरे धीरे कम भी होने लग जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम इनमें भी थी, प्रॉब्लम इस चीज़ को लेकर थी, रिप्रेजेंटेशन को लेकर। देखो सत्ता एक ऐसी चीज़ है, यानी इलेक्शंस में जो होता है ना सीट, एक ऐसी चीज़ है पीएम का या सीएम का जो हर एक किसी को लालच होती है, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो मुस्लिम लीग हो या फिर जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज एग्जिस्ट करती हैं उन सभी को वो लालच ज़रूर रहता है। तो यहाँ पे भी प्रॉब्लम उसी रिप्रेजेंटेशंस को लेकर हो रहा था कि जब कभी फ्यूचर में इलेक्शंस वगैरह होंगे तो कैसे ही रिप्रेजेंटेशन किया जाएगा, हमारा उसके अंदर क्या रिप्रेजेंटेशन होगा, मुस्लिम लीग पार्टी का क्या रिप्रेजेंटेशन होगा, कांग्रेस तुम्हारा जो है रिप्रेजेंटेशन वो क्या होगा। अगर कल को देश आज़ाद हो जाता है तो हमें हमारा जो असेंबली बनाई जाएगी उस असेंबली के अंदर हमें कितनी जगह दी जाएगी, कांग्रेस को भी उसी चीज़ को था कि हमें कितना जगह मिलेगा, तो एक दूसरे इस तरीके से इनका प्रॉब्लम था।
अब यहाँ पे बात आती है मोहम्मद अली जिन्ना, ये था उनकी photo. The one of the leaders of the Muslim League, Muslim के, के लीडर थे। इन्होंने टू नेशन थ्योरी देने का भी इनके ऊपर आरोप लगाया जाता है। आरोप क्या इन्होंने ही दी थी। आ, इनका इन्हीं की वजह से ब्लेम दिया जाता है कि यही वो पर्सन है जिनकी वजह से इंडिया और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ, क्योंकि इनका एक था, इनका कहना था कि जो इंडिया है वो कोई एक नेशन नहीं है, वो दो नेशन, यहाँ पे दो कम्युनिटी एग्जिस्ट करती है, एक हिंदू और एक मुस्लिम। और इनका कहना था कि जो मुस्लिम है ऐसे में मुस्लिम्स के लिए एक अलग कंट्री की नीड है। तो उन्होंने इस डिमांड को रखा और फिर सिचुएशन इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई कि इंडिया और इंडिया से पाकिस्तान को मतलब एक नया देश बनाना पड़ा। Mohammad Ali Jinnah one of the leader, इन्होंने बहुत वादे दिलाए थे एक्चुअली कि अगर आप हमारे देश में आओगे तो मुस्लिम्स का ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन एक्चुअल में अगर आप वहाँ पे देखोगे तो उनकी जो कंट्री है वो बहुत ही बुरी तरीके से है। मतलब उनकी वहाँ पे अगर आप किसी भी चीज़ में मैटर्स में कंपेयर करोगे इंडिया से तो बहुत ही बुरी सिचुएशन में है। और पाकिस्तान एक ऐसी कंट्री धीरे धीरे बनता जा रहा है या है वहाँ पर कि वहाँ पे किस तरीके से टेररिस्ट एक्टिविटी को पनाह दी जाती है, सेना का किस तरीके से कंट्रोल है, मिलिट्री का किस तरीके से वहाँ की गवर्नमेंट पे कंट्रोल है। तो जो इन्होंने वादा किया था उस वक्त लोगों को कि हम अपने देश को ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे, वो सारा वादा फेल निकला। बहुत ही धीरे धीरे पाकिस्तान की जो सिचुएशन है ख़राब ही होते जा रही है। मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम लीग के लीडर थे, was willing to give up the demand for the separate electorates if Muslim were assured, again if Muslim was assured reserve seat in the Central Assembly and representation proportion to population in Muslim dominant provinces Bengal and Punjab. तो मोहम्मद अली जिन्ना भी कह रहे थे कि देखो हम ठीक है, हम सेपरेट इलेक्शंस की बात नहीं करेंगे, बस एक शर्त है। पहली चीज़ जो सेंट्रल असेंबली होगा उसके अंदर हमारे लिए सीटें रिजर्व करी, करी जाएं कि इतनी सीटें मुस्लिम्स के लिए होगी ही होगी। दूसरी चीज़ इनका कहना ये था कि ऐसे इलाके चाहे वो बंगाल के हो पंजाब के हैं, तो बंगाल पंजाब के इलाकों में सबसे ज़्यादा मुस्लिम हैं, तो ऐसे में वहाँ पर मुस्लिम्स रिप्रेजेंटेटिव ज़्यादा खड़े हों। मतलब इनका टर्म यही था कि अगर ऐसे इलाके जहाँ पे मुस्लिम्स की पॉपुलेशन ज़्यादा है उन इलाकों पर क्या हो कि मुस्लिम का रिप्रेजेंटेशन ज़्यादा किया जाए। तो ये इनका मानना था। अब आता है negotiation over the question of the representation continue.
But all the hope of resolving the issue at the All Parties Conference in 1928 disappeared when M M R Jayakar, ये इनका फोटो है, of the Hindu Mahasabha strongly opposed efforts at the compromise. तो ये एम आर जयकर ने पूरी तरीके से जैसे नेगोशिएट करने की कोशिश की जा रहा था कि ठीक है ये कर देंगे नहीं करेंगे, तो हिंदू महासभा के ये लीडर थे, इन्होंने खड़े होके कह सकते हो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के अंदर ये मना टोटली डिसएग्री होगी कि नहीं, इस तरीके की चीज़ें बिल्कुल भी देश के अंदर नहीं होंगी। अब इससे क्या थी, जो एक बची कुची होप थी कि मतलब होगा कि नहीं होगा इनके लिए, इन लोगों के लिए, वो पूरी तरीके से ख़त्म हो गई। When the civil disobedience movement started, there was thus an atmosphere of suspicion and distrust between communities. तो एक तरीके से कह सकते हैं ना, जब civil disobedience movement शुरू हुआ तो मुस्लिम लोग अब सपोर्ट नहीं कर रहे थे कि हम सपोर्ट करने का क्या रीज़न है, हमें तो कुछ मिलने वाला इससे कुछ है नहीं और इसमें हमारा कुछ ज़्यादा भला वाला नहीं दिखता, सारा भला जो है दूसरी कम्युनिटी के लोगों को ही मिल रहा है, हमें कुछ नहीं मिलने वाला। तो इस वजह से वो उतना ज़्यादा civil disobedience के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करते और एलिनेटेड फ्रॉम द कांग्रेस, और कांग्रेस से धीरे धीरे अलग होने लगते हैं। Large section of Muslim could not respond the call of the united struggle, और यूनाइटेड स्ट्रगल के अंदर बहुत ही लार्ज ऑफ मुस्लिम्स थे, इन्होंने सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं किया, जो किया लेकिन बहुत ही कम लोगों ने किया, एक लार्ज सेक्शन ऑफ मुस्लिम ने सपोर्ट नहीं किया। Many Muslim leaders and intellectuals expressed their concern their status of Muslim and feared that the culture and identity minors would be submerged under the domination of Hindu majority. तो कई भी मुस्लिम पॉलिटिकल लीडर्स थे, उनका ये मानना था कि होगा क्या कि इंडिया के अंदर जो हमारी जो कल्चर है वो धीरे धीरे करके डिस्ट्रॉय हो जाएगा, हमारा जो कल्चर है वो आगे चल के पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाएगा under the domination of Hindu, यानी इंडिया के अंदर हिंदूज की मेजोरिटी ज़्यादा है। होगा यह कि हिंदू अपना धीरे धीरे करके अपना डोमिनेंस क्रिएट करेंगे और होगा यूँ कि वो सारी चीज़ें थोपने लगेंगे हम पे, और ऐसे में जो हमारा कल्चर है वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय होने लगेगा लगेगा ऐसा उनका कहना था। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारे देश के अंदर सभी को, हमारे देश के अंदर कह सकते हैं ना, रूल ऑफ लॉ है, हर कानून के लिए सब एक है, चाहे वो हिंदू हो मुस्लिम है, किसी भी कम्युनिटी से बिलोंग करता है। और जो हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन, हमें उस पर ट्रस्ट रखना चाहिए। और मेन कॉन्स्टिट्यूशन पे साथ साथ हमारी जो जुडिशरी है, न्यायपालिका है, उस पर भी हमें पूरी तरीके से ट्रस्ट है कि देश के अंदर कभी भी ऐसी सिचुएशन नहीं आएगी कि वो कभी किसी एक पक्ष को लेकर काम करे। वो हमेशा वो फैसला चूज़ करेगी जो देश के लिए सही हो और जो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड हो।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो आप please like share and comment कर सकते हैं और बाकी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। और यहाँ पे स्लाइड ख़त्म होती है। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इसमें limits of civil disobedience में यही सब पूछा जाता है। तो दो जिक्र ज़्यादा किया गया है इसके अंदर। एक है अनटचेबल्स का जिक्र किया गया है, दूसरा मुस्लिम्स का, कि ये लोग किस तरीके से पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे या कांग्रेस इनको ला नहीं पाई या उनको मना नहीं पाई, ऐसा करके कुछ एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो आप ये इसका आंसर अच्छे से लिख दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। बाकी नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।